Hello friends, welcome to my channel Nishu's Zaika. मैं हूं निशु। आज हम बनाएंगे पोहा और आलू से बना हुआ बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता। ये खासकर बच्चों को बहुत पसंद आता है, बड़ों को तो आता ही है, तो इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने लिया है आधा कप पोहा और इसे हम दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे और फिर थोड़ा सा फूलने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद लेना है एक मिक्सिंग बोल और उसमें डालेंगे हम चूरा को यानी कि पोहा को, और फिर इसमें ऐड कर लेंगे दो उबला हुआ आलू और इन दोनों को हम अच्छे से मैश कर लेंगे अपने हाथों से। और फिर इसमें ऐड करेंगे सब्जियां और मसाले। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक ग्रेट किया हुआ प्याज और आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा अजवाइन, यहाँ पे जीरा भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद एक से दो हरी मिर्च और दो से तीन चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच जीरा पाउडर। और इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे, थोड़ा सा पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ आप अपने हाथों से इसे मिलाएं अच्छे से थोड़ा सा पानी के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा डो जो है बनकर तैयार है। तो आइए अब हम इसे टिक्की बनाते हैं। तो इसे थोड़ा सा लोई ले और थोड़ा सा तेल लगाते हुए अपने हथेली पे इसे गोल गोल पेड़ा जैसा बना ले और फिर चम्मच की हेल्प से इसमें हम स्माइली बना लेंगे। इस तरह से अगर बनाएंगे ना तो बच्चों को बहुत पसंद आता है। ऐसे ही हम सभी टिक्की को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मेरा तेल पहले से ही गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे टिक्की यानी कि स्माइली और चार से पाँच डालें और फिर इसको डीप फ्राई करना है। पहले एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे करें और फिर हम मीडियम फ्लेम पे इसे दो मिनट के लिए करेंगे। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो यहाँ इसे पलट लेंगे, इसका साइड चेंज कर देंगे और दो मिनट मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इसके बाद लास्ट में एक मिनट हाई फ्लेम पे करके इसे निकाल लेना है। इसे डीप फ्राई करें, बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है ये। तो यहाँ पे मेरा पोहा और आलू से बना टेस्टी स्माइली बोलिए या टिक्की बोलिए बनकर रेडी है सर्व करने के लिए। तो आइए हम इसे सर्व कर लेते हैं सॉस के साथ या ग्रीन चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े का लगता है। तो इसे शाम को स्नैक्स में ज़रूर ट्राई करें। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लीजिए, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Thank you.